आज की क्लास में बच्चों हम acceleration due to gravity के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो हम ये हमारा चैप्टर है, इसका नाम है ग्रेविटेशन। हम ये आज चालू कर रहे हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको फिर से एक चीज़ बता दूं, ये कोर्स और सिलेबस हमने इस बेसिस पे बनाया है, ये मान के बनाया है कि आपने अपनी बेसिक सीबीएसई की चीज़ें पढ़ रखी हैं और आप मेनली एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो, मतलब कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए हमने बनाया है इसको, ताकि आप अपने मार्क्स को इम्प्रूव कर सको नीट और जेई में। तो देखो अच्छा, सबसे पहले हम यहाँ चलते हैं, हम देखते हैं कि हमने ग्रेविटेशन में क्या-क्या, देखो जैसे आज हम लोग ग्रेविटेशन में acceleration due to gravity के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो हम ये देखने वाले हैं कि acceleration due to gravity में हमने क्या पढ़ रखा है और कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं हमारे, कैसे कैसे हमें करना होता है। तो किसी भी प्लैनेट की acceleration due to gravity होती है G M by R square, जिसमें एम जो होता है वो मास ऑफ प्लैनेट होता है, आर जो होता है वो प्लैनेट का रेडियस होता है, और जो कैपिटल जी होता है वो यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट होता है। तो हमारे पास G is equal to G M by R square formula होता है जो कि हम यूज़ करते हैं प्लैनेट की acceleration due to gravity निकालने के लिए। इस फॉर्मूले को हम फर्दर सिंप्लीफाई करके भी लिख सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग यहाँ देखें तो डेंसिटी होता है मास बाय वॉल्यूम, और इसको उधर ले जाएं तो मास क्या होता है, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम पुट कर सकते हैं। तो मास की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और वॉल्यूम अगर अर्थ को स्फेयर मान ले जो कि परफेक्टली स्फेयर नहीं होती है, तो ये आ जाएगा, इससे आर क्यूब और आर स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ आर आ जाएगा, हो जाएगा four by three pi rho g R. तो ये एक्सप्रेशन हमको देखने को मिलता है। तो ये कुछ रिलेशंस हैं हमारे सामने, जिसमें से ये दो रिलेशन हमने बताई आपको। ये फर्स्ट रिलेशन यहाँ है और ये सेकंड रिलेशन यहाँ है। इससे रिलेटेड हमें कुछ क्वेश्चंस मिल सकते हैं और हम देखेंगे भी। तो देखो बच्चे, सब यहाँ एक क्वेश्चन दे रखा है, देखते हैं यहाँ पे किससे रिलेटेड है। तो जेई मेंस में 2019 में क्वेश्चन आया हुआ है और ये क्वेश्चन क्या है, the ratio of the weights of a body on the earth surface to the surface of a planet is nine ratio four. मतलब एक इंसान जब अर्थ पे है और जब किसी और प्लैनेट पे है तो उनके वेट का रेशियो है nine ratio four. The mass of the planet is one ninth of that of earth. उस प्लैनेट का जो मास है वो वन नाइन्थ है अर्थ की कंपैरिजन में। If R is the radius of earth, what is the radius of that planet? उस, उस प्लैनेट का रेडियस क्या होगा? देखो जो इसको स्टार्ट करने से पहले हम कुछ चीज़ें कंसिडर कर लेते हैं। जैसे वेट अर्थ पे है, इसको हम एम जी कह देते हैं, अर्थ पे वेट होगा क्योंकि वेट होता है एम जी, और उस प्लैनेट पे है इसको हम जी डैश लिख देते हैं ऑन that planet. तो हमको इसका रेशियो दिया हुआ है, ऐसा कुछ दिया हुआ है, the ratio of weight of earth and planet, तो मतलब हमें रेशियो दिया हुआ है, मतलब M G by M G dash दे रखा है जो कि है नाइन रेशियो फोर, मतलब कट जाएगा ये, जी बाय डी जी डैश दे रखा है। और हमें बाकी चीज़ें गिवन है जैसे कि मास ऑफ दैट प्लानट, मतलब मास ऑफ दैट प्लानट मतलब एम डैश, उस प्लानट के मास को एम मान लेते हैं और अर्थ के मास को हम एम मान लेते हैं, तो ये है। तो हमें रेडियस के रिलेशन के बारे में पता करना है, तो हम यहाँ पे काम करते हैं, जी की वैल्यू पुट करते हैं। तो अर्थ का जो जी होगा वो क्या होगा भाई, उसको G M by R square लिख देते हैं, और उस प्लानट का जो जी होगा उसमें जी तो जी रहेगा, बस मास को हम एम डैश ले लेते हैं और आर को हम लोग आर डैश स्क्वायर लिख देते हैं। इस तरीके से हम इसको लिख देते हैं, तो जो कि हो जाएगा नाइन बाय फोर। अब हम डिवाइड करते हैं, जी से जी कैंसिल हो जाएगा और आगे सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा M by M dash into R dash by R का square is equal to nine by four, ये आ जाएगा। तो यहाँ से अगर हम देखें, इसको हम इधर लाएँ, उसको इधर ले आएँ, इसको हम रीअरेंज करें, तो यहाँ रीअरेंज करने के बाद नाइन इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, एम बाय एम डैश, ये आ जाएगा। तो हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे, हो जाएगा हमारा nine into R dash by R का square is equal to nine by four. तो हम यहाँ से नाइन से नाइन को काट देते हैं, तो बोथ साइड अंडर रूट ले लेते हैं, क्या हो जाएगा R dash by R is equal to one by four.
और मतलब बोथ साइड रूट ले लेंगे तो ये मतलब जैसे स्क्वायर है फिलहाल तो अभी ले लेते हैं तो बोथ साइड रूट, तो हो जाएगा R dash by R is equal to one by two. तो आर को ऊपर ले जाएंगे तो आर डैश क्या हो जाएगा, आर डैश हो जाएगा आर बाय टू। तो उस प्लानट का जो रेडियस है वो अर्थ के रेडियस की क्या है, हाफ है। The radius of that planet is half of that radius of that of earth. तो यहाँ बच्चों इस तरीके से हम, हमने एक क्वेश्चन ट्राई किया यहाँ पर, जो कि, अ, हमारे इस फॉर्मूले से एसोसिएटेड था, बेसिक सा। तो क्वेश्चन ज़रूरी नहीं है इसी फॉर्मूले पे आए, हो सकता है आपको क्वेश्चन, अ, सेकंड फॉर्मूले के बेसिस पे आ जाए। आपको जैसे कि, अ, मेंशन किया हुआ हो कि हमारा एक प्लानट है, उसकी डेंसिटी दी हुई है, उसका रेडियस दिया हुआ है, दूसरे प्लानट का दे रखा है और दिया हुआ है। जैसे मान लो लेटेस्ट टेक एक क्वेश्चन हम ट्राई करते हैं, अ, जैसे if we have a planet having a density of having a density of twice of density of earth and having a radius of thrice of radius of earth, तो what will be the acceleration due to gravity of that planet, मतलब उस प्लैनेट की acceleration due to gravity कितनी होगी। तो वही दो, अ, रिलेशन हमको बनाने हैं, जैसे कि एक तो प्लैनेट का हो गया, तो प्लैनेट का क्या होगा, फोर पाई रो जी आर, ये क्योंकि डेंसिटी और रेडियस दिया है तो ये फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे यहाँ पर, तो ये प्लैनेट प्लैनेट का हो गया। दूसरा हम फॉर्मूला बना देंगे हम अर्थ का, four pi density of earth g radius of earth, तो भाई डिवाइड करेंगे कट जाएगा, ये, ये आ जाएगा। तो अब हम डेंसिटी ऑफ प्लैनेट में उस अर्थ की कंपैरिजन में डेंसिटी लिख देंगे, मतलब density of planet is, is equal to twice of that of earth और radius of planet is thrice of radius of earth, तो ये लिख देंगे हम, और नीचे भी वैल्यू पुट कर देंगे हम, ठीक है। तो ये डिवाइड कर देंगे तो कट जाएगा, ये क्या आ जाएगा, सिक्स, सिक्स रेशियो वन आ जाएगा। तो मतलब या फिर अगर निकालनी भी है तो अर्थ की डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे मतलब फर्दर, तो आप आंसर निकाल सकते हो। ये तो डिपेंड करता है क्वेश्चन हमारा किस तरीके से पूछा जा रहा है, तो इसको हम इधर ले जाएंगे। तो इस तरीके से हम कुछ क्वेश्चंस कर सकते हैं। अभी तो हम हमारे पास जो जो गिवन है हम कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो फर्दर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अब हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो ये हमने क्वेश्चन ट्राई किया। तो देखो इसके बाद हम आते हैं कि हमें जब हम acceleration due to gravity पढ़ते हैं तो उसके बाद हमें ये पढ़ने को मिलता है variation of acceleration due to gravity. अब ये क्या होता है वेरिएशन ऑफ जी? तो जब हम अपनी 11th क्लास में पढ़ते हैं तो हम ये पढ़ते हैं कि जैसे हम अर्थ के सरफेस से ऊपर जाएं, कुछ हाइट पे जाएं, ऐसा ये अर्थ है, तो अर्थ के सरफेस से कुछ हाइट पे जाएं, एच हाइट पे जाएं, तो acceleration due to gravity वो नहीं रहता जो सरफेस पे रहता है, इसको हम स्मॉल are भी लिख सकते हैं। तो जैसे पी पॉइंट पे अगर हम जाते हैं तो acceleration due to gravity at P point क्या हो जाता है, G M by R square हो जाता है। और यहाँ स्मॉल are को क्या लिख सकते हैं, कैपिटल आर प्लस एच लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा G M by R plus H का स्क्वायर, ये लिख देंगे। तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है जो हम लोग variation of g with height के लिए यूज़ करते हैं। विथ हाइट, हाइट के साथ किस तरीके से चेंज होता है जी, ठीक है। और अगर डेप्थ की हम बात करें तो डेप्थ का भी हमारे पास एक फॉर्मूला आ जाता है, जैसे कि variation of g with depth में हम अगर हम बात करें तो हमारे पास acceleration due to gravity at that point आ जाता है, जी एट that point आ जाता है g one minus D by R, ये फॉर्मूला हमको मिलता है। यहाँ पे एच जो था वो हाइट थी, कितनी हाइट सरफेस से ऊपर है, ये डी डेप्थ कितना सरफेस से नीचे है, ये डेप्थ है। तो ये फॉर्मूला हमको देखने को मिलता है। तो ये फॉर्मूला है। तो जो डेप्थ वाला फॉर्मूला है वो हर केस के लिए वैलिड होता है, ध्यान रखना, चाहे कुछ भी ज़्यादा या कम, मतलब मोस्टली ये हर जगह वैलिड होता है। बट ये हाइट वाले फॉर्मूला है, इसका एक सिंप्लीफाइड फॉर्मूला भी हमें देखने को मिलता है। वो क्या होता है, g dash is equal to g one minus two h by R. और ये कब देखने को मिलता है, जब हाइट बहुत बहुत कम होती है रेडियस से, तो ये सिंप्लीफाइड फॉर्मूला भी हमें देखने को मिलता है। तो जब क्वेश्चन आए और अगर दिया हो हाइट बहुत कम है, तो at that time we can, we can use this formula also, हम ये फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, uh, लगा सकते हैं। और variation of acceleration due to gravity with depth की अगर हम बात करें तो जब हम सेंटर ऑफ अर्थ पे होते हैं, मतलब डेप्थ रेडियस के बराबर होती है, तो उस पॉइंट पे acceleration due to gravity zero हो जाती है। ये भी हमारे पास फॉर्मूला में देखने को मिलता है, ये हमें फॉर्मूला देखने को मिलता है। तो ये कुछ हैं फॉर्मूले जो हमें देखने को मिलते हैं। तो अब इसी के साथ बच्चों हम आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन ट्राई करते हैं अच्छे अच्छे, देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन हैं हमारे पास। तो हमारे पास एक क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, the value of acceleration due to gravity at, ये 2020 मेंस का क्वेश्चन है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। The value, value of acceleration due to gravity is g one at height h is equal to R by two, मतलब half of radius of height पे acceleration due to gravity, मतलब जब हाइट रेडियस की हाफ है तो acceleration due to gravity हमारा है जी वन, ठीक है, हाँ ठीक है। It is again g one at the depth, अगर कुछ नीचे जा रहे हैं, कुछ डेप्थ में जा रहे हैं, डी डेप्थ में, तो वहाँ पे भी ये जी वन ही है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, The ratio of D by R, D by R पूछा, डी की वैल्यू पूछी है। तो हम एक काम करेंगे बच्चों, जहाँ पे जैसे ज़्यादा हम वैल्यू हाइट वाली नहीं लेंगे, मतलब actually acceleration due to gravity बराबर है, तो डेप्थ में acceleration due to gravity का फॉर्मूला क्या होता है, ऐसे लिख सकते हैं हम G one minus D by R. और हाइट के लिए फॉर्मूला क्या होता है, कहीं हम मेंशन किया है हाइट ज़्यादा है या नहीं है, एक बार मेंशन देख लेते हैं। तो हाइट तो वैसे ज़्यादा है देखा जाए तो, क्योंकि एक्चुअली क्या है कि H is equal to radius का हाफ है। तो देखो बच्चों, मैंने आपको जैसे फॉर्मूले बताए थे, यहाँ पर आप ना ये स्मॉल वाला फॉर्मूला मत यूज़ करना, क्योंकि भाई क्वेश्चन में मेंशन है कि हाइट ठीक ठाक है, तो हाइट ठीक ठाक है तो ये फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते। तो फिर हम क्या यूज़ करेंगे, पूरा ही फॉर्मूला यूज़ करेंगे। कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे भाई, कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे बताओ? जी डैश मतलब जी डैश बाय जी वाला, मतलब जी वन बाय जी, यहाँ तो जी वन है, G R square R plus H का स्क्वायर। तो यहाँ हाइट की वैल्यू पुट कर देते हैं जो कि है आर बाय टू, इसको सिंप्लीफाई कर तो हम यहाँ पर एच की वैल्यू पुट कर देते हैं जो कि क्या है हमारे पास यहाँ से दिया हुआ है आर बाय टू है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आर स्क्वायर, ये हो जाएगा R plus R by two का होल स्क्वायर। जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे ये हो जाएगा आर स्क्वायर, ये हो जाएगा थ्री आर बाय टू का होल स्क्वायर। तो होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, आप करेंगे तो, तो ये हो जाएगा nine R square by four, four ऊपर आ जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। यहाँ से हम देखें तो हमारे पास जी वन की वैल्यू मिल जाएगी फोर बाय नाइन ऑफ जी, और ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर सकते हैं जो कि हो जाएगा four by nine G is equal to G one minus D by R. G से जी कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा four by nine is equal to one minus D by R. तो डी बाय आर की वैल्यू अगर हम देखें तो हो जाएगी five by five by nine हो जाएगी। इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि the height at which the weight of body becomes one sixteenth of that of earth surface. जैसे कि हम, हमने आपको बताया कि हम अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हैं कुछ हाइट पर, तो वहाँ acceleration due to gravity कम हो जाता है। तो ये पूछ रहा है कितनी हाइट ऊपर जाएं, कितनी हाइट ऊपर जाएं ताकि acceleration due to gravity या फिर जो वेट है, क्योंकि एक्चुअली जब acceleration due to gravity one sixteen होगा तो वेट भी वन सिक्सटीन हो जाएगा, तो कितनी हाइट ऊपर जाएं ताकि जो acceleration due to gravity है उस पॉइंट पे वो सरफेस के कंपैरिजन में एक बटा सोलह टाइम्स हो जाए। तो हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे, हम ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे G dash by G is equal to R का स्क्वायर आर प्लस एच का होल स्क्वायर।
तो यहाँ पर हम जी डैश बाय जी को क्या लिख सकते हैं, जी डैश बाय जी को लिख सकते हैं, अगर आप देखो तो एक बटा सोलह लिख सकते हैं। तो ये ही वैल्यू जो है हम यहाँ पुट कर देंगे। ये क्या हो जाएगा, एक बटा सोलह, ये हो जाएगा आर स्क्वायर, ये हो जाएगा आर प्लस एच का स्क्वायर। अब दोनों ही साइड हम रूट ले लेंगे। ये क्या हो जाएगा, एक बटा चार is equal to R R plus H. अब हम इसे आगे सिंप्लीफाई करेंगे और इसको इधर ले जाएंगे, इसको इधर ले जाएंगे। ये क्या हो जाएगा, R plus H is equal to four R, और एच इज इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारा थ्री आर. तो थ्री आर जितनी हाइट ऊपर हमें जाना है। इस क्वेश्चन में हमको दिया गया है कि in the reported figure of earth the value of acceleration due to gravity is same at point A and C. जो सी पॉइंट है कुछ हाइट पे है और जो ए पॉइंट है कुछ डेप्थ पे है, इन दोनों पॉइंट पे acceleration due to gravity same है, but it is smaller than the value at B. Surface से स्मॉलर है, और वो तो हमेशा हो, होता ही है कि जो acceleration due to gravity होती है वो सरफेस पे सबसे ज़्यादा होती है और ऊपर और नीचे कम होती है। अगर हम इसकी ग्राफ की बात करें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों। जैसे वेरिएशन ऑफ जी का ग्राफ आता है यहाँ पर, तो acceleration due to gravity की जब वेरिएशन की बात करते हैं ग्राफ की, तो ये अंदर ऐसे होता है रेडियस ऑफ अर्थ तक, और आउटसाइड जो अर्थ होता है वो ऐसे होता है, आउटसाइड अर्थ मतलब अगर डिस्टेंस रेडियस से ज़्यादा हो जाए, इसमें acceleration due to gravity distance के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और इसमें जो acceleration due to gravity होता है वो डिस्टेंस के इनवर्स स्क्वायर के रिलेटेड होता है। ये ग्राफ हमारे बनते हैं। तो जैसे कि सरफेस में मैक्सिमम है, अब ये कह रहा है कि बट जो पॉइंट ए है और पॉइंट सी है इसमें acceleration due to gravity same है, point A and point C acceleration due to gravity same है, ठीक है, ऐसा कुछ मेंशन किया गया है। और बोला गया है कि O A ratio O B, O A जो है ये एक्स है, this distance is x and this distance is y, then what will be value of x। और हाइट वाइट दे रखी है यहाँ, तो हाइट जो दे रखी है यहाँ मतलब थ्री टू जीरो, मतलब आप देख सकते हैं जो हाइट है वो रेडियस का हाफ है। तो मतलब कि जो आ, हम इसे सिंप्लीफाई करना चालू करते हैं, जैसे जी ए तो ये हो गया, जी सी, जी सी में हाइट का फॉर्मूला लगा देंगे, जो कि अगर हम देखें तो acceleration due to gravity at height क्या होता है, जी हाइट का फॉर्मूला क्या होगा, हाइट का फॉर्मूला लगा देते हैं, इसको काट देते हैं। चलो अच्छे, तो क्या होता है भाई, जी सी सबसे पहले निकाल देते हैं। जी सी, जी सी के लिए क्या होगा, G C by G is equal to R square by R plus H का स्क्वायर। ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं हम, जैसे कि आप देख सकते हो। तो यहाँ जी सी की वैल्यू क्या होगी, यहाँ जी इधर इसको इधर ले जाएंगे, आर स्क्वायर की जगह आर स्क्वायर हो जाएगा। हाइट जो है हम यहाँ साथ में पुट कर देंगे, हाइट की वैल्यू कितनी है, आर बाई टू है, जो कि यहाँ लिख देते हैं R plus R by two, three R by two, three R by two का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन आर स्क्वायर और ऊपर आ जाएगा फोर। आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा हमारा, और जो जी सी आएगा वो आ जाएगा फोर जी बाय नाइन, ये आ जाएगा हमारे पास। तो अब हम क्या करेंगे, जो जी सी, सी पॉइंट पे acceleration due to gravity की वैल्यू हमने निकाली है वो ए पॉइंट पे लगा देंगे, यहाँ हम इक्वेट कर देंगे, सॉरी इसमें इस इक्वेशन में इक्वेट कर देंगे। तो देखते हैं क्या होता है अब आगे। तो हमारा ये जी ए क्या हो जाएगा, जी सी की वैल्यू है फोर जी बाई नाइन, तो जी ए तो नीचे डेप्थ में, डेप्थ में क्या फॉर्मूला होता है, G one minus D by R, ये फॉर्मूला होता है। ये हो गया फोर जी बाय नाइन, तो जी से जी कैंसिल हो जाएगा हमारा, हो जाएगा one minus D by R is equal to four by nine. D by R क्या होगा हमारा, यहाँ one minus four by nine जो कि हो जाएगा फाइव बाय नाइन। तो यहाँ डेप्थ क्या हो जाएगा, depth is equal to five by nine R हो जाएगा, ठीक है। तो डेप्थ हमारी क्या है, यहाँ वाई है, जो आप देख सकते हो, हम आमतौर पर जिसे डेप्थ लेते हैं वो वाई है। तो एक्स क्या होगा, बेसिकली अगर आप देखें इस फिगर के हिसाब से तो एक्स प्लस वाई मिला के रेडियस ऑफ अर्थ बन रहा है, ठीक है। तो वाई क्या हो जाएगा, आर माइनस एक्स हो जाएगा इसकी वैल्यू। तो हम, हाँ, वाई जो है वही बेसिकली डी है, तो ये हो जाएगा फाइव, वाई की वैल्यू वाई ही डी है, डेप्थ है, तो पुट कर देते हैं यहाँ पर इसमें डी की वैल्यू वाई की जगह, जो कि क्या हो जाएगा five by nine R is equal to nine minus R minus X. तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, एक्स क्या हो जाएगा फोर बाय नाइन आर आ जाएगा। तो ये हमारा, यही हमें निकालना था, जो कि हमारा आंसर है बच्चों, देख सकते हो आप, ठीक है। चलो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the value of acceleration due to gravity at earth surface is 9.8 metre per second square. The altitude above its surface at which the acceleration due to gravity decreases to 4.9 metre per second square is close to. ये कह रहा है कि अर्थ सरफेस पे जो acceleration due to gravity है वो 9.8 है और वो ये कह रहा है कि जैसे अगर हम ऊपर जाते हैं, कुछ हाइट पे जाते हैं, तो acceleration due to gravity हमारी हो जाती है 4.9 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो हाइट क्या होगी, तो वही सीधे सीधे फॉर्मूला है हमारा, सिंपल सा फॉर्मूला है, ये लगेगा आर प्लस एच का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा four point nine nine point eight, ये हो जाएगा हमारा आर का स्क्वायर, ये हो जाएगा आर प्लस एच का स्क्वायर, ये कट जाएगा, ये वन बाय टू। अब क्या करें भाई, बोथ साइड रूट ले लें, क्या हो जाएगा one by root two is equal to R R plus H, ये इधर ये इधर, ये हो जाएगा आर प्लस एच, ये हो जाएगा रूट टू आर। हाइट क्या हो जाएगा root two minus one R हो जाएगा। तो वही वैल्यू पुट कर देंगे इसकी, हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा रूट टू क्या होता है, वन पॉइंट फोर वन होता है approximately, minus one into R, six four zero zero kilometre approximately value दी, दी हुई होगी। तो ये हो जाएगा zero point four one into six four zero zero kilometre. तो पुट कर देना, सॉल्व कर देना इसको। अब हम आते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। A body weights 49 Newton on a spring balance at a north pole. What will be its weight recorded on the same weighing machine if it shifted to equator? तो जैसे कि बच्चों हमें इस क्वेश्चन में मेंशन किया गया है कि, अ, पोल पे अगर वेट 49 है तो इक्वेटर पे क्या होगा। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा आपको कुछ बताना चाहूँगा। इसके लिए हम थोड़ा सा नीचे चलते हैं। देखो बच्चों, एक्चुअली क्या होता है कि जैसे अर्थ है, अर्थ की रोटेशन होती है जैसे, तो रोटेशन की वजह से जो अगर बॉडी इक्वेटोरियल पे है और पोल पे है, उनके acceleration due to gravity अलग-अलग हो जाते हैं, क्योंकि जो बॉडी इक्वेटर पे होती है उस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी लगता है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन इसकी वजह से उसकी acceleration, net acceleration due to gravity कम हो जाती है। अगर हम बात करें पोल के कंपैरिजन में, तो इक्वेटर पे पोल के कंपैरिजन में ये रिलेशन होता है acceleration due to gravity का। इसमें क्या क्या चीज़ें क्या क्या हैं, आर तो रेडियस ऑफ अर्थ हुआ, radius of earth. ये क्या है? रोटेशन ऑफ अर्थ। तो बच्चों मैं साथ साथ में आपको कॉन्सेप्ट भी समझाता जा रहा हूँ। तो कई बार बच्चे कहते हैं कि सर पहले सारा समझा दो, पहले सारे समझाने से फ़ायदा नहीं है, टॉपिक के साथ समझाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जो पोल पे होता है और इक्वेटर पे होता है, इसका एक कंपैरिजन है। ओमेगा जो है वो angular speed of rotation of earth है, एंगुलर वेलोसिटी या angular speed of earth, अर्थ की एंगुलर स्पीड है। तो ये मेंशन किया गया है। अब है क्या बच्चों, जैसे कि अगर देखा जाए तो क्या फ़र्क होता है, तो इसको आपको याद रखना है कि एक डिफरेंस होता है इक्वेटर और पोल पे, जो कि 0.35% का डिफरेंस होता है due to rotation of earth. ये सब वैल्यू पुट करने के बाद तो जैसे कि अगर हम कहें तो हम ये कह सकते हैं कि acceleration due to gravity at equator 0.35 के हिसाब से कैलकुलेट करें, क्योंकि zero point five, zero point three five percent कम हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तो अब बचेगी कितनी फिर, बचेगी फिर 99.65। तो 99.65% of that of acceleration due to gravity at pole. तो इसके अंदर ये, ये जो कॉन्सेप्ट है उसके अंदर इसका आंसर छुपा हुआ है जो हमसे पूछा गया है कि भाई अगर किसी बॉडी का वेट है जो कि पोल पे 49 है तो इक्वेटर पे क्या होगा। भाई सीधी सीधी बात है, acceleration due to gravity 99.35 होगी पोल के कंपैरिजन में। तो ये तो एम मास मल्टीप्लाई कर दो, एम जी हो जाएगा। तो इक्वेटर पे क्या होगा, weight at equator is equal to 99.35% of that of that of pole. तो पोल पे कितना है भाई, एम 49, वैल्यू पुट कर देंगे, सिंप्लीफाई कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। जो आंसर होगा वो करीब करीब अप्रॉक्सीमेटली 48.83 न्यूटन के आसपास आ जाएगा। तो देखो जो यहाँ पर हमने ये सीखा कि मतलब जैसे अर्थ की जो रोटेशन होती है उससे भी acceleration due to gravity पे फ़र्क पड़ता है। एक्चुअली क्या होता है, ऑल दो अगर हम बात करें तो पोल्स पे acceleration due to gravity ज़्यादा होती है due to rotation of earth. Acceleration due to gravity is greater at poles due to rotation of earth, क्योंकि एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स या सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन कह सकते हैं लगती है बॉडी पे। तो ये कुछ बेसिक सा कॉन्सेप्ट है बच्चों, हमने डिटेल में नहीं समझा रहे ज़्यादा क्योंकि हम चाहते हैं कि आपको कम में अच्छे से समझाएं इन चीज़ों को।
और भी कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं हम बताएंगे आपको। जैसे कई बार कहते हैं बच्चे कि सर ये है, कुछ इमेजिनरी कॉन्सेप्ट्स भी होते हैं। जैसे इमेजिनरी कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं, जैसे मान लो अगर अर्थ की, अर्थ की रोटेशन स्पीड जैसे इक्वेटर पे acceleration due to gravity ये होती है, अगर अर्थ की रोटेशन स्पीड इंक्रीज हो जाए, रोटेशनल स्पीड इंक्रीज हो जाए, रोटेशनल स्पीड इंक्रीज हो जाएगी तो इक्वेटर पे acceleration due to gravity घटता जाएगा घटता जाएगा। तो कितनी वैल्यू हो जाए ताकि इक्वेटर पे acceleration due to gravity बिल्कुल ज़ीरो ही हो जाए, ये ज़ीरो हो जाए, तो उसके लिए भी हमारे पास ये होता है। तो उसके लिए मतलब अगर देखा जाए तो मैं कुछ बस कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, डिराइव नहीं करा रहा। उसके लिए जो हमारी speed of angular speed of rotation हो, होनी चाहिए वो होनी चाहिए रूट जी आर. ये सब कैसे आया कोई फिलहाल नहीं, अभी के कंपेरिजन में सेवनटीन टाइम्स हो जाए तो इक्वेटर पे कोई चीज़ मासलेस सॉरी वेटलेस हो जाएगी और टाइम पीरियड अर्थ का हो जाएगा वन पॉइंट फोर आवर। थोड़ा बच्चों ध्यान रखना ये सब, बाकी आप पुट पुट करके निकाल सकते हो, इस समय कोई बात नहीं है। जी ई को ज़ीरो पुट कर दोगे, सिंप्लीफाई कर लोगे आगे तो सब निकल ही आएगा। जैसे अगर आप सिंप्लीफिकेशन करना चाहते हो तो कर सकते हो, zero is equal to G minus omega square R, आगे इसको उधर ले जाओ और सिंप्लीफाई कर लो, रिजल्ट मिल ही जाएंगे, टाइम पीरियड वगैरह भी आ जाएगा। तो ये सब कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं। चलो अच्छा अब आगे क्वेश्चन पे आते हैं, हम लोग देखते हैं क्या क्या किस किस टाइप के हमें क्वेश्चन दिए गए हैं। तो चलो वही देखते हैं। If the angular speed of Earth's spin is increased such that the body at the equator starts floating, the duration of day would be approximately. देखो खास बात है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है और ये हमने अभी कराया है इत्तेफाक से, खैर मैंने ध्यान नहीं दिया था। अब कई बार बच्चे कहेंगे सर सॉल्व करवाओ सर, तो करवा दो भाई सॉल्व। देखा जाए तो ये होता है, तो ओमेगा तो आ ही गया था यहाँ से, इसको ज़ीरो पुट करके तो ओमेगा आ गया हमारा रूट जी बाय are. तो टाइम पीरियड निकालना है, टाइम पीरियड क्या होता है, ओमेगा होता है two pi by T root G by R, और इसको सिंप्लीफाई कर दो, टाइम पीरियड क्या आ जाएगा यहाँ से, T is equal to two pi root R by G. तो हम यहाँ वैल्यूज़ पुट कर देते हैं, इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं और हमारे पास टाइम पीरियड इस तरीके से।